एक बार ककर सर की स्कूल की खराब हो गए थी और इसलिए वो पैदल ही स्कूल की दरब जा रहे थे लेकिन इसकूल तो काफी दूर था ककर सर पैदल चलते हुए जा रहे थे कि तभी पीछे से भीर अपनी साइकल से आता है और भीर ककर सर से कहता है सर आज आप पैदल क्यों जा रहे हो कि आपकी भाई खराब हो गई चलो मैं आपको छोड़ देता हूँ मैं भी इस्कूल की तरफ ही जा रहा था भीर तुम्हें लगता है मैं तुम्हारी इस खटारा पर बैठूंगा मुझे बहुत गुसा रहा है चले जाओ यहां से और इतना कहकर ककर सर आगे बढ़ते हैं और बीर को एक लपका मार देते हैं और फिर बहां से गुसा होकर इस्कूल की तरफ चले जाते हैं जबके बीर बेचारा बही पर रोता हुआ खड़ा रहता है ककर सर और बंटी की आपस में बहुत बंटी थी इसलिए ककर सर और बंटी एक दिन आपस में मिलते हैं और फिर बंटी ककर सर को बताता है कि बीर एक रोबोट है और हमें अब उसकी पोल खोलनी है और फिर बंटी और ककर सर दोनों बीर की पोल खोलने का पूरा फैसला कर लेत अगले दिन बंटी बीर के पास जाता है और फिर बीर से कहता है कि बीर तुम्हें प्रिंसिपल सर और ककर सर ने अभी पार्क में बुलाया है उन्हें तुमसे बहुत जरूरी काम है इतना सुनकर बीर बहां से भागता हुआ अपने स्कूल की तरफ चला जाता है बंटी ये देखकर काफी खोस होता है इधर दूशी तरफ ककर सर और प्रिंसिपल सर पार्क में खड़े हुए बीर का इंतजार कर रहे थे लेकिन बीर तो अभी तक नहीं आया दोस्तों क्या सब लोगों को पता चल जाएगा के बीर एक रोबोट है अगर आप कुछ जानना है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दें और कमेंट सेक्शन में बीर दा रोबोट वाई लिग दें